झाबुआ जिले में बीते दिनों साहूकारों के ब्याज से परेशान शशिकांत खत्री नामक व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली थी, जिस पर अब मृतक के बेटे का बयान सामने आया है। मृतक के बेटे संस्कार ने मामले की जानकारी देते हुए कहा कि कुछ साहूकारों द्वारा लगातार धमकियां दी जा रही थी, जिससे परेशान होकर व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली। जहां बेटे के बयान के बाद पुलिस ने सभी साहूकारों के खिलाफ मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है।
मेरा नाम संस्कार खत्री है। मेरे पिताजी का नाम स्वर्गीय श्री शशिकांत जी खत्री है। मैं तेईस तारीख को, अभी तेईस मई को यहाँ पे आया। मैंने मेरे घर पर आके देखा कि मेरे पिताजी ने आत्महत्या कर ली थी। आत्महत्या का कारण ये था कि कुछ लोग थे, व्यापारी लोग, जिन्होंने मेरे पापा को बहुत ज़्यादा प्रताड़ित कर रखा था। प्रताड़ित करने का कारण ये था कि मेरे पापा से वो अवैध रुपयों की गणना कर रहे थे। मेरे पिताजी ने जो पैसा लिया था उनको मूल और ब्याज सहित पाँच गुना हमने लौटा चुके थे हम। उसके बाद भी वो लोग आके हम पे अवैध तरीके से पैसों की मांग कर रहे थे और मेरे पापा को बहुत ज़्यादा प्रताड़ित कर रहे थे। इस वजह से मेरे पापा को थोड़ा सा डिप्रेशन वगैरह जैसी स्थिति बनी। वो बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया गया, बहुत सारी धमकियाँ दी गई, जैसे जान से मारने की, घर से उठा लेने की। और मेरे पापा को इस तरीके की धमकियाँ देते थे कि तेरे बेटों को भी हम उठा देंगे, तेरे बेटों को भी मारेंगे, और इस तरीके की बहुत सारी धमकियाँ दी, जिस वजह से मेरे पापा बहुत ज़्यादा प्रताड़ित हो गए। इस प्रताड़ित को सहते सहते मेरे पापा ने ये डिसाइड किया कि वो एस पी में आवेदन देंगे। हमने छब्बीस छब्बीस अप्रैल को एस पी साहब का आवेदन दिया और उसी के आठ दिन बाद हमने टी आई साहब को भी आवेदन दिया। लेकिन मेरे पापा की आत्महत्या के तक उस आवेदन को दिए एक महीना हो चुका था, लेकिन पुलिस प्रशासन ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। अगर पुलिस प्रशासन कार्रवाई करती तो आज ये नौबत नहीं आती। लेकिन हाँ, अब मुझे पूरा भरोसा है कि अब जो हुआ है अब आगे पुलिस प्रशासन कार्रवाई करेगी। कल थाने में मेरा बयान हुआ था, मैंने जाके बयान दिया। जिन लोगों ने भी जिस तरीके से प्रताड़ित किया था, मैंने सभी व्यक्तियों का नाम लिया है और और भी कई सारे लोग हैं जिनका नाम मैंने लिया नहीं है। आने के रूप में बहुत सारे लोग हैं, लेकिन मेन जो नाम है वो मैं लिखा चुका हूँ,
क्या उनके नाम पर एफ I R हो चुकी है?
उनके नाम पर एफ I R हो चुकी है। और मैं बस यही चाहता हूँ कि मुझे और मेरे परिवार को न्याय मिले, मेरे पिताजी को न्याय मिले। और आगे जाके अगर कुछ भी हम लोगों को कुछ भी परेशानी होती है, क्योंकि अभी भी मेरी मम्मी मम्मी जो मेरी माता जी है वो मानसिक रूप से बहुत परेशान, अगर उनको भी कोई हानि होती है तो उन सारी चीज़ों के भी जवाबदार यही सारे लोग और पुलिस प्रशासन रहेगी, अगर अभी भी सख्त कार्रवाई नहीं की गई तो।